दोस्तों अभी आप देख पा रहे हो दोस्तों मुझे यहाँ पर मैसेंजर का ऑप्शन बिल्कुल भी शो नहीं हो पा रहा है। अगर दोस्तों आपके पास भी यही प्रॉब्लम है कि आपका मैसेंजर का ऑप्शन यहाँ पर शो नहीं किया जा रहा है इंस्टाग्राम के ऊपर, तो आज की वीडियो के ऊपर मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको कैसे एनेबल कर पाओगे। अब देखो ये बिल्कुल शो होगा और हंड्रेड परसेंट होगा। अगर आपने अभी तक इंस्टाग्राम को अपडेट नहीं किया तो मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे इसको जो है वो इस मैसेंजर आइकन को आप ओपन कर पाओगे। इसके लिए दोस्तों आपको कुछ आपको अपील नहीं करनी है, कुछ भी नहीं करना है, एक छोटी सी सेटिंग है जिसको आपने सिर्फ अनेबल कर लेना है और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इसके लिए दोस्तों आपको इस इंस्टाग्राम को आपने इस तरीके से कर देना, ठीक है। जाने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहले आपने अपने फ़ोन की सेटिंग ओपन करनी है। अब जैसे सेटिंग ओपन करोगे, हाँ इससे पहले दोस्तों आप इंस्टाग्राम को ओपन करें, ठीक है। यहाँ पर आपने यहाँ पर प्रोफाइल में आना है। प्रोफाइल में आने के बाद तीन लाइंस के ऊपर क्लिक करें, सेटिंग्स के ऊपर आ जाएं। जैसे सेटिंग्स के ऊपर आओगे यहाँ पर दोस्तों आपको जो मीटा का ऑप्शन है वो यहाँ पर कुछ इस तरीके से शो किया जा रहा होगा। अगर आप यहाँ पर देखोगे, लेकिन यहाँ पर फुल डिटेल्स आपको यहाँ पर बड़ा सा एक आइकन आ जाता है मीटा, और यहाँ पर मीटा जो है वो इस जगह पर लिखा होगा, तब आपके पास वो ऑप्शन शो यहाँ पर हो जाएगा जहाँ पर आप मैसेंजर चाह रहे हो। लेकिन अब हमें करना क्या होगा दोस्तों, इसके लिए हमें जाना है दोस्तों अपने इंस्टाग्राम के ऑप्शन के ऊपर, ठीक है। अब जैसे मैं यहाँ पर आऊँगा, अब आने के बाद दोस्तों मुझे जाना है भाईजान यहाँ पर सेटिंग में। अब सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों मुझे यहाँ पर जाना है ऐप्स वाले ऑप्शन के ऊपर। अब जैसे मैं ऐप वाले ऑप्शन के ऊपर जाऊँगा, मैनेज ऐप्स के ऊपर मैं आऊँगा, यहाँ पर मुझे सर्च करना होगा इंस्टाग्राम। जैसे मैं इंस्टाग्राम को सर्च करूँगा, अब यहाँ पर इंस्टाग्राम मेरे पास आ गया। मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा और इसका क्लियर ऑल डाटा करूंगा। लेकिन याद रखिएगा, जैसे ही आप इसका क्लियर ऑल डाटा करते हो तो आपका जो इंस्टाग्राम का अकाउंट है वो लॉग आउट हो जाएगा। जिस पे दोस्तों आपने पहले से गौर करके रखना है कि आपका पासवर्ड और ईमेल और फ़ोन नंबर जिस पे भी आपने अकाउंट बना रखा है उसका पासवर्ड आपने याद रखना है, ताकि आप दोबारा से इसको लॉगिन कर पाओ। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो मैंने इसको क्लियर ऑल डाटा कर दिया। अब मैं बैक चलता हूँ और सभी को क्रॉस करता हूँ। क्रॉस करने के बाद अब मैं चलता हूँ इंस्टाग्राम में। अब जैसे इंस्टाग्राम में जाऊँगा, अब मुझे यहाँ पर ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यानी कि मेरा जो अकाउंट है वो लॉग आउट हो जाएगा। अब इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर करना क्या है, मैं सारा प्रोसेस आपको बताऊंगा। बैक आएंगे, प्ले स्टोर पर जाओगे, यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आपको सर्च करना है इंस्टाग्राम। जैसे सर्च करोगे यहाँ पर आपको अपडेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपने अपडेट पे क्लिक कर देना। और उसके बाद दोस्तों आपने आ जाना है बैक। बैक आने के बाद दोस्तों आपने थोड़ा सा वेट करना है और इंस्टाग्राम को अपडेट होने देते हैं हम लोग। और याद रखिएगा दोस्तों यहाँ पर बीटा का ये वर्जन है और ये लेटेस्ट अपडेट्स है। और यहाँ पर दोस्तों अपडेट्स आपको जो है वो हर महीने या ये समझ ले कि पंद्रह दिन के बाद जैसे आपको यहाँ पर अपडेट शो हो तो आप लोगों ने इसको अपडेट करते रहना करें, ताकि आपको जो भी अपडेट्स न्यू आती हैं इंस्टाग्राम की तरफ से वो आपको पहले ही देखने को मिल जाए। लोग आपको जब वो फिर बताते नहीं है और फिर प्रॉब्लम्स आती हैं, तो जैसे जैसे आप इसको अपडेट करते रहते तो फिर आपके पास ये प्रॉब्लम नहीं आती है।
ओके, अब जैसे अपडेट हुई है दोस्तों मैं इसको यहाँ से ही ओपन करूंगा। अब जैसे ओपन करूंगा दोस्तों मुझे यहाँ पर अपना इंस्टाग्राम का अकाउंट जो है वो लॉगिन करना है। मैं इसको फटाफट लॉगिन कर लेता हूँ। दोस्तों दोस्तों अभी मैंने पासवर्ड जो है वो टाइप कर लिया है दोस्तों, मैं यहाँ पर जो है इसको लॉगिन कर लेता हूँ। अब जैसे यहाँ पर मैं लॉगिन करूँगा, चलो यार दिखा ही दिए तो कोई बात नहीं है। अच्छा अब यहाँ पर दोस्तों आपको जब इसको लॉगिन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों आपने इसको सेव या नाउ पे क्लिक करके आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा और प्रोफाइल में आएंगे और यहाँ पर दोस्तों मुझे जो ये ऑप्शन है, अब मैं इसको करता हूँ क्रॉस इस तरीके से और उसके बाद दोस्तों मैंने इसको जो है इंस्टाग्राम को ओपन करना है। अब जैसे मैं इसको ओपन करूँगा मुझे मैसेंजर का ऑप्शन शो कर दिया जाएगा। देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर मैं इस पर क्लिक भी करूंगा और ये मुझे आइकन शो कर दिया गया है कुछ इस तरीके से। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी, लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए गाइस यार मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।